क्या आपका भी कोई बेकिंग का बिजनेस है और आप भी आपके बिजनेस को प्रमोट करने के लिए फेसबुक पर फेसबुक लीड एड्स रन करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल है। जी हाँ, आज का हमारा टॉपिक है add Facebook leads to Google Sheets for baking industry. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा इंटीग्रेशन बना सकते हैं फेसबुक लीड एड्स और गूगल शीट के बीच में कि जब भी कोई न्यू लीड जनरेट हो फेसबुक लीड एड्स से तो automatically वो लीड का डेटा रिकॉर्ड हो जाए गूगल शीट की रो में। जी हाँ, ये पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक amazing automation and integration software है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। ट्रिगर में आपको लेना है Facebook lead ads, action step में आपको लेना है गूगल शीट और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है मेरा फेसबुक का अकाउंट। यहाँ पर मैंने फेसबुक का अकाउंट लॉगिन कर लिया है मेरे ब्राउज़र में और इस पर्टिकुलर पेज पे मैं काम कर रहा हूँ जिसका नाम है मोर देन बेकरी। तो आप इधर पर ये अज्यूम कर सकते हैं कि मेरा बेकरी का बिजनेस है और यहाँ पर मैं मेरे बिजनेस को प्रमोट कर रहा हूँ इस पर्टिकुलर पेज की मदद से। यहाँ पर मैंने फेसबुक लीड एड फॉर्म भी क्रिएट कर लिया, एक टेस्ट लीड फॉर्म मैंने क्रिएट कर लिया है। इधर पर हम टेस्ट लीड जनरेट करेंगे जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स कैप्चर होगा। यहाँ पर मैं कोई लाइव एड रन नहीं कर रहा हूँ, इधर पर मैं पूरा प्रोसेस टेस्ट मोड में कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पर मैं meta for developers के पेज पे हूँ, ठीक है। और इधर पर मैंने गूगल शीट का अकाउंट भी लॉगिन कर लिया है मेरे ब्राउज़र में। तो इधर पर मैंने कॉलम्स क्रिएट कर लिए हैं, full name, email, phone number, ठीक है। तो बेसिकली जो डिटेल्स मैं कैप्चर कर रहा हूँ मेरे फेसबुक लीड एड फॉर्म से, उसके बेसिस पे मैंने यहाँ पे कॉलम्स क्रिएट कर लिए हैं, full name, email, phone number. आप जो भी डिटेल्स कैप्चर करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे कॉलम क्रिएट कर लेना है पहले ही। अब हम सीधे चलते हैं Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों, आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों, आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पे आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पे आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर वाली फील्ड से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट फोल्डर वाली बटन से ये चीज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट्स से यहाँ पर मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ add Facebook leads to Google Sheets for baking industry. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को।
उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो हम टेस्ट वर्कफ्लोज वाले फोल्डर में हमारी वर्कफ्लो को सेव करेंगे। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में आपको यहाँ पे सर्च करना है फेसबुक लीड एड्स। तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ फेसबुक और नीचे से मैं फेसबुक लीड एड्स चूज़ कर लूँगा। ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है न्यू लीड इंस्टेंट और फिर आपको यहाँ पे क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect Facebook lead ads account. तो बेसिकली आपको यहाँ पे फेसबुक लीड एड्स का अकाउंट Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है connect with Facebook lead ads और इधर पर आपका कनेक्शन बिल्ड हो जाएगा। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो फेसबुक का अकाउंट है उसको लॉगिन करके रखना है आपके ब्राउज़र में, तो आप इधर पर ईजिली कनेक्शन बिल्ड कर लेंगे। मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा रहा हूँ। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमारा जो फेसबुक लीड एड्स का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं पेज और लीड जनरेशन फॉर्म। तो यहाँ पे आपको पर्टिकुलर पेज सेलेक्ट कर लेना है जिस पर्टिकुलर पेज पे आप काम कर रहे हैं और इधर पर आपको लीड जनरेशन फॉर्म सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आप दो फील्ड्स देख सकते हैं, एक है पेज, दूसरा लीड जनरेशन फॉर्म। तो इधर पर आपको पर्टिकुलर पेज सेलेक्ट कर लेना है जिस पर्टिकुलर पेज पे आप काम कर रहे हैं और यहाँ से आपको लीड जनरेशन फॉर्म सेलेक्ट करना है। तो मैं इस पर्टिकुलर पेज पे काम कर रहा हूँ जिसका नाम है मोर देन बेकरी। तो यहाँ पर मैं पर्टिकुलर पेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। इधर पर मैं मेरा पेज सर्च कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया मोर देन बेकरी। उसके बाद यहाँ पर मैं लीड जनरेशन फॉर्म सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो हम इस पर्टिकुलर फॉर्म पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है न्यू लीड्स फॉर्म। जैसा कि आप इधर पर देख सकते हैं यहाँ पर मैंने यही फॉर्म ओपन करके रखा है, न्यू लीड्स फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने पर्टिकुलर फॉर्म भी चूज कर लिया है। इधर पर एक इंपॉर्टेंट नोट गिवन है, please note that after clicking the save and send test button you will need to generate sample submission of your lead ads form by clicking on the preview form button and filling out the form. Make sure that the lead generation form is live before making the sample submission. तो इधर पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो लीड जनरेशन फॉर्म है वो लाइव हो जब आप इसमें सैंपल सबमिशन करें। इधर पर हम पूरा प्रोसेस टेस्ट मोड में कर रहे हैं, यहाँ पर हम कोई लाइव एड रन नहीं कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर मैं टेस्ट लीड जनरेट करूंगा meta for developers के पेज पे, यहाँ पर प्रीव्यू फॉर्म बटन पे क्लिक करके, ठीक है।
तो हम इधर पर पहले क्लिक करते हैं सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे और आप यहाँ पे देख सकते हैं आप शो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा है ना log in to the application where you have added the webhook URL into a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो बेसिकली हमने यहाँ पे कनेक्शन बिल्ड कर लिया है, हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है फेसबुक लीड एड्स में जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो, ठीक है। तो आइए चलते हैं लीड एड्स टेस्टिंग टूल पे। इधर पर मैंने पेज सिलेक्ट कर लिया है मोर देन बेकरी और फॉर्म सिलेक्ट कर लिया है न्यू लीड्स फॉर्म। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ प्रीव्यू फॉर्म वाली बटन पे और आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्म हमारी स्क्रीन पे खुल गया है। यहाँ पर मैं डिटेल्स कैप्चर कर रहा हूँ, full name, email, phone number. तो यहाँ पर मैं डमी डिटेल्स फिल कर दूंगा पर्टिकुलर लीड की और वो डिटेल्स हमको कैप्चर हो जाएंगी Pabbly Connect में। तो आइए इधर पर डमी डिटेल्स फिल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल फुल नेम यहाँ पर है पर्टिकुलर लीड का डेमो यूज़र, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ डेमो यूज़र। ईमेल एड्रेस यहाँ पर मैं डाल देता हूँ demo at the rate Pabblytues dot com और फ़ोन नंबर लेट से यहाँ पर मैं डाल देता हूँ एक डमी फ़ोन नंबर, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, सबमिट कर देंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं इधर पर हमने एक टेस्ट लीड जनरेट कर ली है हमारे फेसबुक लीड एड फॉर्म में। Pabbly Connect में वापस चलते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर आप देख सकते हैं फुल नेम में यहाँ पे शो रहा है डेमो यूजर, ईमेल आईडी यहाँ पे शो रही है demo at the rate Pabblytues dot com, phone number में यहाँ पे डमी फोन नंबर यहाँ पे शो रहा है, क्रिएटेड डेट एंड टाइम यहाँ पे मिल गया है, आईडी यहाँ पे शो रही है, फॉर्म आईडी यहाँ पे शो रही है और कुछ अदर डिटेल्स। तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। हमने फेसबुक लीड एड्स में एक टेस्ट लीड जनरेट करी और उसका रेस्पॉन्स हमने कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में। अब दोस्तों यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ये ऑटोमेशन एक बार बनाना है, उसके बाद automatically तुरंत ही अपना काम करेगा। तो अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, add Facebook leads to Google Sheets for baking industry. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है जब भी हमको हमारी बिजनेस की लीड कैप्चर हो फेसबुक लीड एड से तो automatically वो लीड का डेटा हम रिकॉर्ड कर लें गूगल शीट की रो में। तो आइए इस प्रोसेस में हम आगे बढ़ते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे एक्शन स्टेप में आना है। यहाँ पे चूज ऐप में आपको चूज करना है Google Sheets. तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ Google Sheets और नीचे से आपको Google Sheets चूज कर लेना है। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज करना है ऐड न्यू रो और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट Google Sheets अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पे Google Sheets और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है साइन इन विद गूगल और नेक्स्ट स्टेप में आपको पर्टिकुलर गूगल अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है जिसमें आपका गूगल शीट का एक्सेस है। मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा रहा हूँ। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमारा जो Google Sheets का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं, सिलेक्ट स्प्रेडशीट, सिलेक्ट शीट और कुछ अदर डिटेल्स। तो बेसिकली आपको यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट स्प्रेडशीट वाली फील्ड से पर्टिकुलर स्प्रेडशीट पहले ही चूज कर लेना है क्योंकि उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फील्ड्स नजर आएंगी, ठीक है। तो जो भी स्प्रेडशीट आपने क्रिएट करके रखी होंगी आपके गूगल शीट में वो आपको तो मिल जाएंगी। तो हम इस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है बेकरी बिजनेस लीड्स, ठीक है।
तो यहाँ पर मैं पर्टिकुलर स्प्रेडशीट चूज़ कर लेता हूँ जिसका नाम है बेकरी बिजनेस लीड्स। उसके बाद सिलेक्ट शीट, यहाँ पर मैं शीट वन ही रहने दूंगा क्योंकि आप इधर पर देख सकते हैं हम एक ही शीट में काम कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही मैंने पर्टिकुलर स्प्रेडशीट चूज़ करी तो इधर पर फील्ड्स अब चेंज हो गई हैं। यहाँ पर शो हो रहा है full name, email, phone number. तो बेसिकली मैंने जो यहाँ पे कॉलम्स क्रिएट करके रखे हैं उसके बेसिस पे हमको यहाँ पे फील्ड्स नज़र आ रही हैं, ठीक है। इसलिए आपको पहले ही सिलेक्ट स्प्रेडशीट से पर्टिकुलर स्प्रेडशीट चूज़ कर लेना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं full name, email, phone number. तो बेसिकली आपको यहाँ पे डिटेल्स मैप करना है पर्टिकुलर लीड की जो आपको रिसीव हुई है प्रीवियस स्टेप से। इधर पर आपको मैपिंग का इस्तेमाल करना है, यहाँ पर आपको मैनुअली टाइप नहीं करना है डिटेल्स, ठीक है। तो मैपिंग यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, मैपिंग एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। या आप देख सकते हैं प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है, इधर पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं फुल नेम यहाँ पे शो रहा है डेमो यूजर, तो हमने इधर पर मैप कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे ईमेल एड्रेस मैप करना है, तो ईमेल एड्रेस हमको रिसीव हुआ demo at the rate Pabblytues dot com, ये हमने मैप कर दिया। उसके बाद हम यहाँ पे फ़ोन नंबर मैप कर देते हैं, ये डमी फ़ोन नंबर यहाँ पे मैंने मैप कर दिया। अब इधर पर आपको मैपिंग का इंपॉर्टेंस समझना है। दोस्तों मैपिंग का इंपॉर्टेंस यहाँ पर यह है कि एक बार आप यहाँ पे डेटा मैप कर देंगे प्रीवियस स्टेप से, उसकी मदद से आपको हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट होगा। मतलब ये जो वैल्यू मैंने मैप कर दी प्रीवियस स्टेप से, अब जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा और जो भी हमको न्यू डिटेल्स रिसीव्ड होंगी पर्टिकुलर लीड की, तो automatically वो डेटा इधर पर आ जाएगा और ये वैल्यू चेंज हो जाएगी क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैन्युअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इसलिए मैपिंग यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। उसके बाद आपको क्या करना है, डेटा आप एक बार मैप कर देंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर आप देख सकते हैं स्प्रेडशीट आईडी यहाँ पे मिल गई है, टेबल रेंज यहाँ पे शो हो रहा है, update spreadsheet ID, updated range, updated rows, updated columns. तो बेसिकली इधर पर एक रो अपडेट हुई और तीन कॉलम्स में डेटा ऐड हुआ है, इसका मतलब ये है और हमारा ऑटोमेशन सक्सेसफुली वर्क कर रहा है क्योंकि हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। तो आइए चेक करते हैं गूगल शीट में और ये देखते हैं वहाँ पे डेटा ऐड हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ गूगल शीट पे। और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं automatically यहाँ पे डिटेल्स ऐड हो गई हैं हमारी पर्टिकुलर रो में। इधर पर आप देख सकते हैं फुल नेम में यहाँ पे शो रहा है डेमो यूजर, ईमेल आईडी यहाँ पे शो रही है demo at the rate Pabblytues dot com, phone number में यहाँ पे डमी फ़ोन नंबर शो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया Facebook lead ads, trigger event हमने लिया new lead instant, action step में हमने लिया गूगल शीट, एक्शन इवेंट हमने लिया ऐड न्यू रो, जिसकी मदद से हमने पर्टिकुलर रो में डेटा ऐड कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो आइए इसको रियल टाइम में टेस्ट करते हैं। हम एक टेस्ट लीड जनरेट करते हैं फेसबुक लीड एड्स में और फिर हम देखते हैं कैसे automatically हमारी गूगल शीट की रो में डेटा ऐड होएगा, ठीक है।
तो मैं आपको ले चलता हूँ लीड एड्स टेस्टिंग टूल पे। इधर पर हम डिलीट लीड करेंगे, ठीक है, जो प्रीवियस लीड हमने जनरेट करी उसको हम पहले इधर पर डिलीट करेंगे और इधर पर मैं क्लिक करता हूँ प्रीव्यू फॉर्म वाली बटन पे। इधर पर मैं फिर से टेस्ट लीड जनरेट करूंगा, मतलब हम पूरा प्रोसेस रियल टाइम में टेस्ट करके देख रहे हैं कि हमारा ऑटोमेशन कैसे वर्क करता है। हमने हमारा ऑटोमेशन ऑलरेडी बना लिया है, इसको हम रियल टाइम में टेस्ट कर रहे हैं। तो इधर पर मैं डमी डिटेल्स फिल करता हूँ। लेट्स से इस बार मैं फुल नेम देता हूँ डमी यूज़र, ईमेल आईडी हम दे देते हैं फॉर एग्जाम्पल dummy at the rate pabblytues dot com और फ़ोन नंबर में यहाँ पर मैं डमी फ़ोन नंबर दे देता हूँ। ओके, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, सबमिट कर देंगे तो आप देख सकते हैं thanks you are all set. तो इधर पर हमने एक टेस्ट लीड जनरेट कर लिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ मैजिक में आपको सीधे ले चलता हूँ गूगल शीट पे और आप यहाँ पे देख सकते हैं automatically दोस्तों तुरंत यहाँ पे इंस्टेंटली हमको रेस्पॉन्स कैप्चर हो गया है। हमारी पर्टिकुलर रो में, गूगल शीट की रो में डेटा ऐड हो गया एक न्यू लीड का। इधर पर आप देख सकते हैं डमी यूजर नेम शो रहा है, ईमेल आईडी यहाँ पे शो रही है dummy at the rate pabblytues dot com और फ़ोन नंबर में यहाँ पे डमी फ़ोन नंबर शो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप ये पूरा ऑटोमेशन सेट कर सकते हैं बिना किसी कोडिंग स्किल्स के। तो दोस्तों अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस Workflow की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम Workflow को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस Workflow में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंडिकेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपकी कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।